दोस्तों, bollywood एक्टर aamir Khan और फातिमा सना जो कि एक दूसरे के साथ में विवाह करने जा रहे हैं। आप लोगों को पता ही चल गया होगा कि bollywood एक्टर aamir Khan और उनकी पत्नी, दूसरी पत्नी kiran rao जो कि एक दूसरे से डिवोर्स ले चुके हैं। आप लोगों को बताने जा रहा हूं कि bollywood में सबसे बड़ा डिवोर्स माना जा रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं पंद्रह साल रिलेशनशिप और एक दूसरे के साथ में रहने के बावजूद aamir Khan ने अपनी दूसरी वाइफ kiran rao को डिवोर्स दिया है और डिवोर्स देने को लेकर bollywood इस समय काफ़ी चर्चाओं पर है। आप लोगों को बता देता हूं कि जल्द ही आमिर और फातिमा सेन जो कि एक दूसरे के साथ में बहुत जल्दी अनाउंसमेंट करने जा रहे हैं। वो अनाउंसमेंट क्या है, इस चीज़ की जानकारी मैं आपको बता देता हूं। जैसा कि आपको पता ही चल गया होगा कि aamir Khan bollywood के एक ऐसे एक्टर हैं जिनकी मूवी अक्सर सुर्खियों में बनी हुई रहती हैं। aamir Khan ने हमेशा से ही जो कि सुपरहिट मूवी दी है, वहीं फातिमा के साथ में उन्होंने दंगल में काम किया था। दंगल में काम करने को लेकर उस मूवी में जो कि फातिमा के काफ़ी करीब भी आ चुके हैं, लेकिन जो दंगल में जो एक दूसरे के साथ में काम किया था वो बाप और बेटी का किरदार निभाया था, लेकिन रियल लाइफ में इनकी केमिस्ट्री कुछ और ही दर्शा रही है, क्योंकि डिवोर्स के पीछे kiran rao और aamir Khan का डिवोर्स के पीछे जो कारण बताया जा रहा है वो कारण जो कि फातिमा ही सुनने में आ रहा है, क्योंकि इससे पहले भी aamir Khan पहले भी डिवोर्स ले चुके हैं, ये उनका दूसरा डिवोर्स हुआ था और तीसरी शादी जो करेंगे वो फातिमा सना से करने जा रहे हैं। आप लोगों को एक जानकारी और भी बता देता हूँ कि aamir Khan को कोई भी किसी भी तरीका का कोई पछतावा नहीं हो रहा है। उन्होंने खुद अपने ऑफिशियल हैंडल से उन्होंने ये जानकारी दी थी कि मुझे अपने डिवोर्स को लेकर कोई भी दुख और कोई भी आश्चर्य नहीं हो रहा है। और उन्होंने ये भी बताया कि ये ज़िंदगी है, ज़िंदगी में हम वो ही चीज़ करते हैं जो हमारे लिए सही होती हैं और जो हमें अच्छी लगती हैं। आप लोगों को बता देता हूं कि जल्द ही एक बार फिर से फातिमा और आमिर एक मूवी में काम करते हुए भी दिखाई देंगे, लेकिन इतना आपको मैं बता देता हूं कि फातिमा आने वाले टाइम में aamir Khan से ही शादी करने को लेकर चर्चाओं के साथ साथ में aamir Khan से शादी भी करेंगे। साथ ही भाइयों, आपको एक बात और बता देता हूं जो आप aamir Khan के बारे में नहीं जानते। aamir Khan ने अपनी पहली वाइफ को जो डिवोर्स दिया था पंद्रह साल रिलेशनशिप में रहने के बाद ही दिया था, क्योंकि पंद्रह साल उनके साथ में रिलेशनशिप में रहे थे, उसके बाद दिया था डिवोर्स। और दूसरा डिवोर्स जो आपके सामने kiran rao को अब दिया है वो भी सही पंद्रह साल के बाद ही दिया है। कहीं ना कहीं aamir Khan अपनी हर वाइफ को पंद्रह साल का ही क्यों साथ देते हैं, और कहीं ना कहीं इस बात को लेकर bollywood इंडस्ट्री पूरी एक तरीक़ा से धमाल मचाए हुए है और कहीं ना कहीं सनसनी मची हुई है। दोस्तों, आपसे अनुरोध करना चाहूँगा आप मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करके ज़रूर बताओ कि आपको आखिर ये डिवोर्स कैसा लगा। Thank you so much guys.